दिल्ली की rajkachoriऔर कोलकाता की egg roll की recipe आज मैं बताने वाली हूँ इस वीडियो में। अगर आपको अंडा खाना पसंद है ना तो ये nashte की recipe bilkul hi ज़्यादा पसंद आने वाली है। इतने ये स्वादिष्ट लगती है और पेट भी भरेगा, क्योंकि ये है कोलकाता की बहुत ही state famous food. ये कोलकाता में, बंगाल में, बिहार में ये बहुत ही ज़्यादा मिलती है और झारखंड की ये फेवरेट recipe है। तो इसे बनाते हैं, अंडा रोल कहते हैं, और इसे मैं बना रही हूँ मैदा से। तो मैंने लिया है मैदा, स्वाद अनुसार नमक, थोड़ा सा खाने का सोडा, या फिर आपको दूध लेना है या दही लेना है, और आटे को अच्छी तरह से सेट कर लेना है। ना ज़्यादा गीला करना है, ना ज़्यादा टाइट करना है, बस एक बात का आपको ध्यान रखना है। और अच्छी तरह से आटे को लगा लेना है, बहुत ही सॉफ्ट रोटी इससे बन के तैयार हो जाएगी। तो ये देखिए आटे को मैंने क्या किया है, अच्छी तरह से लगा लिया है। और क्या करना है, अब चलिए आगे की तैयारी कर लेते हैं। तो सबसे पहले इसके क्या कर लेंगे, लोया काट लेंगे। तो लोया मैंने कितने बड़े बनाए हैं, जितने बड़े पूड़ी होते हैं ना, बस उतना ही बड़ा मैंने शेप में ले लिया है। और अच्छी तरह से 3 से 4 लोहे मेरे बन चुके हैं। और अब क्या करना है, आपको अच्छी तरह बिल्कुल ही पतली रोटी के जैसे बना लेने पड़ेंगे। ये रोटी की खास बात यह होती है कि बहुत ही सॉफ्ट होती है और बनाने में थोड़ा सा टाइम लगता है, क्योंकि ये मैदा से बने हैं तो थोड़ा सा खींचते हैं, इसीलिए आपको अच्छी तरह से इसे बना के पहले ही रख लेना है। और ये देखिए अच्छी तरह से मैंने एक बड़ी साइज की रोटी बना ली है। बस इसी तरह सभी रोटियों को आपको तैयार कर लेना है। फिर मैंने तवे को गर्म कर दिया है और उसी में मैंने डाल दिया है। और डालने के बाद क्या करना है, एक साइड जैसे ही सिके ना हल्का सा, फिर उसके बाद आपको पलट देना है और ज़्यादा घुमा फिरा के नहीं सेकना है, दोनों साइड से सेक के बस इसे हटा देना है। और फिर इसी तरह मैंने लीजिए दूसरी रोटी भी तैयार कर ली है। तो बस इसी तरह जितनी रोटियां हैं आराम से दोनों साइड हल्का हल्का सेक के आपको हटा लेने हैं। और ये देखिए बहुत ही सॉफ्ट जैसी हमारी रोटी तैयार हो चुकी है और कितनी पतली है आप देख सकते हैं। ये देखिए बहुत ही पतली सी एकदम रोटी तैयार हो चुकी है। अब चलिए आगे की तैयारी कर लेते हैं इसे और भी टेस्टी बनाने के लिए। तो सबसे पहले आपको एक पैन में थोड़ा सा तेल डालना है और अगर आपके पास शिमला मिर्च है, प्याज है तो ये सब आप डाल सकते हैं, गाजर भी है तो गाजर भी डाल सकते हैं, पत्ता गोभी है तो पत्ता गोभी भी डाल सकते हैं। आपके पास जो सब्जियां जो मैंने बताई है ना, अगर है तो ज़रूर डालिए। मेरे पास ये जो कुछ सब्जियां थी, प्याज थी, शिमला मिर्च थे और टमाटर थे, तो मैंने उसे डाल दिया है। और हल्का सा आपको क्रंच लेते हुए भूनना है, ज़्यादा नहीं पकाना है, बिल्कुल ही हल्का सा पकेगा। उसके बाद क्या करना है, मैंने डाल दिया इसमें मटन मसाला। मटन मसाला से ये बहुत ही टेस्टी बनती है और बहुत ही अच्छी सी महक भी आती है। नहीं है तो चिकन मसाला ले सकते हैं और वो भी नहीं है तो गरम मसाला आप ज़रूर डालिए, बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आता है। फिर मैंने थोड़ा सा डाला है धनिया के पत्ते टेस्ट बढ़ाने के लिए और स्वाद अनुसार नमक। नमक आपको बाद में डालना है क्योंकि ताकि ये जो सब्जियां हैं बिल्कुल ही मुलायम ना पड़े और अच्छी तरह से इसका क्रंच है वो बिल्कुल ही बरकरार रहना चाहिए। और ये खाने के लिए ना इतनी भीड़ रहती है मार्केट में, मैं क्या बताऊँ। अगर आप कभी कोलकाता या फिर बंगाल या फिर झारखंड जाएंगे ना तो इसकी डिमांड समझ सकेंगे। और फिर मैंने लिया है 2 अंडे, और अंडे को क्या करना है, निकाल दिए हैं और थोड़ा सा स्वाद अनुसार नमक डाला है। और नमक डालने के बाद क्या करना है, अच्छी तरह से आपको लगातार घोल के अच्छी तरह से सेट कर लेना है। जितनी अच्छी तरह से घोलेंगे ना उतनी ये अंडे के जो आमलेट है वो बिल्कुल ही फ्लफी बनेंगे। एक बात का आपको ध्यान रखना है। तो चलिए लोहे के तवे अच्छी तरह से गर्म हो चुके हैं। इसमें मैंने डाला है थोड़ा सा तेल और ये जो अंडे हैं, और ये देखिए अंडे भी तैयार है, मेरी सब्जियां भी तैयार है और रोटी भी तैयार है और तेल अच्छी तरह से गर्म हो चुके हैं। उसके बाद मैंने डाल दिया है दोनों अंडे को अच्छी तरह से और ये देखिए गैस की फ्लेम थोड़ी सी लो कर देनी है इसी बीच, ताकि अंडे नीचे से ना लगे और अच्छी तरह से ये पक के तैयार भी हो जाए। ये देखिए हल्का सा ऊपर से आपको थोड़ा सा दिख रहा होगा ड्राई जैसे, इसे पूरा ड्राई करना है। उससे पहले आपको हल्का सा तेल डाल देना है साइड साइड से और ये देखिए पूरा ड्राई हो चुका है। उसके बाद क्या करना है, आपको जो रोटी है रोटी को इसके ऊपर सेट कर लेना है। थोड़े से भीगे ही रहने चाहिए अंडे, तभी आपको सेट करना है और थोड़ा सा आपको दबा देना है। दबाने के बाद क्या करना है, इसे अच्छी तरह से पलट देना है बस, ताकि अच्छी तरह से दोनों सेट हो जाए। और सेट होने के बाद आपको तुरंत ही इसे निकाल लेना है। अब चलिए मैं दूसरा भी बना के दिखाती हूँ। तो बस दूसरा भी इसी तरह में बनाना है, और थोड़ा सा तेल डालना है, उसके बाद अंडे को डालना है, उसके बाद फिर से रोटी सेट करनी है और वही प्रोसेस रहेगा। तो दोनों को मैंने अच्छी तरह से झटपट बना लिया है। और हाँ दोस्तों, अगर मेरे बताने का आपको तरीका पसंद आता है तो एक लाइक अभी ही कर दे और अगर आपको ये चैनल में हमेशा रेसिपी देखनी है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, ताकि मैं इसी तरह की रेसिपी अनगिनत लाती रहूँ। फिर मैंने डाला टोमेटो सॉस और मेरे पास मेयोनीज थी, मेरे जो दुकान वाले यूज करते हैं, मेरे पास थी तो डाल दिए, अगर आपके पास नहीं है तो इसके बिना भी बना सकते हैं, लेकिन टोमेटो सॉस ज़रूर डालें। उसके बाद जो अच्छी तरह से मिक्सर मैंने सेट किया था ना, मिक्सचर जो सब्जियों वाला, उसे मैंने डाला है, धनिया पत्ती डाली है और प्याज थोड़े से कट करके डाले हैं और लाल मिर्ची का थोड़ा सा मैंने पाउडर डाला था। और ये देखिए कच्चे प्याज को भी अच्छी तरह से डालना है और क्या करना है, अच्छी तरह से रोल कर लेना है। ये egg roll है तो इसे अच्छी तरह से मोड़ना पड़ेगा। उसमें आपको क्या ज़रूरत पड़ेगी, तो कागज़ की ज़रूरत पड़ेगी। वैसे कागज़ से दिया जाता है, अगर आपके पास टिश्यू पेपर है तो टिश्यू पेपर से मोड़ सकते हैं, कागज़ है तो कागज़ से भी मोड़ सकते हैं। और ये देखिए अच्छी तरह से मोड़ के आधे को तैयार कर ले ताकि ये बच्चे को भी इंटरेस्ट लगे और बहुत ही टेस्टी आपकी egg roll की ये रेसिपी तैयार हो जाएगी। तो ये देखिए दूसरे को मैं भी ऐसे ही बना रही हूँ। अच्छी तरह से मैंने मेयोनीज डाला और बस यही उपाय करना है आपको, अच्छी तरह से सेट कर लेना है। इससे पेट भी भरेगा और बहुत ही टेस्टी भी लगती है। अगर कभी नहीं बनाया है ना तो एक बार ज़रूर बना के देखिए ये टेस्टी वाली egg roll की रेसिपी। कोई भी मौसम हो, लेकिन आप सभी की फेवरेट और ख़ास करके लेडीज़ और लड़कियों के लिए ये फेवरेट हो जाती है चाट। जी हाँ दोस्तों, चाट की रेसिपी बिल्कुल ही आसान तरीके से मैं आज बताने वाली हूँ, जिसे खा के बिल्कुल ही मज़ा ही आ जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं बहुत ही टेस्टी और बिल्कुल ही अलग तरीके की दिल्ली की सबसे फेमस चाट की रेसिपी, जिसे मैंने बनाया है बहुत ही आसान तरीके से और कम तेल और कम मसाले में। तो चलिए शुरू करते हैं इस चाट की रेसिपी। तो सबसे पहले मैंने लिए हैं काबुली चने भिगोए हुए एक कटोरी के करीब और दो से तीन मुट्ठे मैंने ले लिए हैं हरी मूंग को और एक बड़े साइज के आलू डाल दिए हैं, स्वाद अनुसार नमक और थोड़ा सा हल्दी और आपको डालना है खाने का सोडा ताकि अच्छी तरह से जल्दी से ये उबल के तैयार हो जाए। तो एक सीटी आने तक ये इसे पकाने के लिए रख देना है और एक सीटी में ही आपकी ये बन के तैयार हो जाएगी। तो चलिए आगे की तैयारी कर लेते हैं। तो सबसे पहले आपको सूजी लेने हैं और थोड़ा सा अच्छी तरह से बाइंडिंग के लिए मैंने डाला इसमें मैदा और थोड़ा सा क्रिस्पी बनाने के लिए मैंने डाल दिया इसमें कॉर्नफ्लावर। अगर है तो ज़रूर डालिए, नहीं है तो सूजी से भी हो जाएगी, लेकिन आपको जल्दी खानी पड़ेगी। और उसके बाद आपको लेने हैं थोड़े से पानी और उसमें मैंने डाल दिया है हल्दी। और हल्दी डाल के क्या करना है, इस आटे को लगाना है। बिल्कुल भी मोइन वगैरह कुछ भी नहीं करना है, ना आपको मोइन के लिए तेल डालना है, ना घी डालना है। सिंपल तरीका है और बहुत ही आसान तरीके से इसे आपको बिल्कुल ही अच्छी तरह से भिगो भिगो के आटे को तैयार कर लेना है। बिल्कुल ही सूजी को अच्छी तरह से भिगोना है और आटे को मैंने लगा लिया। ये देखिए भीगी हुई है और क्या करना है, कुछ देर मैंने इसे 10 मिनट के लिए करीब रख दिया है ढक के, ताकि जितनी भी सूजी है अच्छी तरह से फूल जाए। और ये देखिए एक सीटी आने के बाद अच्छी तरह से मूंग के दाल भी गल गए हैं और चने भी गल गए हैं। उसके बाद मैंने थोड़ा सा नींबू मिला लिया है और आलू को मैं अच्छी तरह से छील के तैयार कर लूँगी। और ये देखिए 10 मिनट हो चुके हैं और 10 मिनट में ये देखिए सूजी जितनी थी ना, जितनी एक्स्ट्रा पानी थे सभी सूख गए। फिर से मैंने पानी लिया है और पानी से बहुत ही अच्छा सा आटा आपको तैयार कर लेना है। ये बनाएगी आपको, ये जो पूड़ी बनाएँगे ना बिल्कुल ही क्रिस्पी बनेगी, बहुत ही सटीक तरीका है। अगर कभी भी इस तरीके से आपने नहीं बनाए हैं ना तो आप बना के देखिए। मैंने बहुत सारी चाट की रेसिपी डाल रखी है अपने चैनल में। अगर आपको भी डिफरेंट तरीके के चाट बनाना पसंद है तो मेरे चैनल में जाके देख सकते हैं। फिर आपको बेलन लेने हैं और आराम से इसे आपको बेल लेना है। ये देखिए साइड साइड में थोड़े क्रैक होंगे क्योंकि सूजी थोड़ी सी मोटी वाली है। अगर आपको क्रैक नहीं चाहिए तो आप इसे अच्छी तरह से मिक्सर में पीस के यूज कर सकते हैं, लेकिन मेरे पास मोटी थी तो मैंने डायरेक्ट मोटी का ही इस्तेमाल कर लिया है। लेकिन एक प्रॉब्लम का सोल्व बताने वाली हूँ शॉर्टकट तरीके से। तो एक आपको लेना है अच्छी तरह से, सबसे पहले मैंने पूड़ी को बेल लिया है, फिर मैंने लिया है एक ढक्कन और ढक्कन से मनचाहा पूड़ी का सेप भी कट कर लिया। ये लीजिए आसान तरीका हो गया ना। फिर आपको क्या करना है, तेल को बिल्कुल ही धुआंधार गर्म होने देना है। एक जरूरी बात है, अगर धुआंधार गर्म नहीं होगे तो ये पूड़ी बिल्कुल भी नहीं फूलने वाली। तो अच्छी तरह से धुआंधार गर्म होने देना है। और ये देखिए जैसे मैंने तेल के छींटे ऊपर ऊपर से मैं मार रही हूँ ना, इसी तरह आपको मारने पड़ेंगे और तभी पूड़ियाँ आपकी बिल्कुल ही परफेक्ट फूलेगी इस तरीके से। अगर नहीं कभी ट्राई किया है तो जरूर करिए और एक एक पूड़ी डाल के क्रिस्पी होने तक आपको इसे अच्छी तरह से सेक लेना है उलट पुलट के। ये देखिए एक पूड़ी हमारी तैयार हो चुकी है। तो इसी तरह जितने भी पूड़ियाँ हैं आपको सेक लेने हैं। ये देखिए अभी तक हमारे बताने का आपको तरीका पसंद आता है तो एक लाइक अभी ही कर सकते हैं। मैंने बहुत सारी चाट की रेसिपी डाल रखी है अपने चैनल में, नहीं देखा है तो जाके देखिए। ये देखिए ये पूड़ी बन गए हैं, 7 से 8 घंटा ये बिल्कुल ही इसी तरह रहेगी, क्रिस्पी रहेगी। तो मैंने 1 घंटे के बाद ये रेसिपी को मैं बना रही हूँ और ये देखिए अच्छी तरह से आपको तोड़ देने पड़ेंगे। इसमें पानी पूरी का भी टेस्ट आएगा। ये देखिए जो गुपचुप होती है वो उसका भी टेस्ट आने वाला और बहुत ही क्रिस्पी लगती है। तो ये देखिए अच्छी तरह से आपको तोड़ लेना है और उसमें मैंने डाल दिए हैं भिगोए हुए जो चने उबाले थे ना मैंने, चने और जो मूंग की दाल थी मैंने उसे अच्छी तरह से फिल कर दिया है। बिल्कुल ही कम तेल मसाले में, नमक में बहुत ही टेस्टी ये चाट बन के तैयार होती है। फिर उबले हुए आलू थे, मैंने उसे कट करके लिया है। और ये है मीठी वाली दही। मीठी कैसे करना है आपको, चीनी डाल के पहले ही रख देना है और 10 मिनट के बाद इसे यूज करना है। और ये देखिए धनिया पत्ती की बहुत ही टेस्टी वाली चटनी है, ये तीखी वाली चटनी है। अगर धनिया पत्ती की चटनी इस कलर में आपके नहीं बनते हैं ना, तो धनिया पत्ती की चटनी की रेसिपी मैंने डाल रखी है, ज़रूर देखिए। और ये देखिए ये इमली और गुड़ की चटनी है, लेकिन मेरे पास नहीं थी तो मैंने आंवला के मुरब्बा की रेसिपी बनाई है और साल भर मैं वही चटनी का इस्तेमाल करती हूँ। नहीं देखे तो आप अभी ठंड का सीजन है, जाके आप देख सकते हैं। फिर मैंने प्याज डाला है, टमाटर डाले हैं और ये देखिए घर में ही मिल जाएंगे आपको सामान जो भी है, आराम से आप इसे यूज कर सकते हैं। तो देखिए प्याज डाला है, खीरे थे मेरे पास, थोड़े से कद्दूकस कर मैंने उसे भी ले लिया है, धनिया पत्ती को डाल दिया है और आपको ये आराम से मिल जाएंगे। अगर आपके पास अनार के दाने हैं तो ज़रूर डालिए। राज वाली जो कचौरी होती है उसमें अनार के दाने पड़ते हैं, नहीं है तो उसके बिना भी बना लीजिए, कोई बात नहीं है। उसके बाद फिर से मैंने एक कोट दही की डाल दी है और चटनी फिर से मैंने डाल दी है। आंवला की चटनी है, कभी भी नहीं बनाई होगी ना, ज़रूर उसके रस का इस्तेमाल करिए। उसके बाद मैंने नींबू का रस डाला है। अगर आपके पास काले नमक है तो काले नमक का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो बहुत ही टेस्टी वाली चाट तैयार है।